हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो मैं आज आपको सिखाने वाली हूँ आप घर पे ही होममेड शैम्पू कैसे बना सकते हैं। सिर्फ आपको तीन इंग्रेडिएंट्स चाहिए। मैंने परचेज़ किए हैं, ये भोलानाथ पंसारी की दुकान है, बहुत ही फेमस गाज़ियाबाद में। तो वहाँ से मैंने परचेज़ किए हैं तीन चीज़ें। सबसे पहले ये मैंने परचेज़ किया है Shikakai, Amla और Reetha. ये Amla है, ये Shikakai है और तीसरा पैकेट मैंने परचेज़ किया है Reetha का। ये तीनों ही पैकेट्स मुझे सिक्सटी सिक्सटी रुपीज़ के पड़े हैं, जो कि काफ़ी अफोर्डेबल है। इतनी क्वांटिटी आपको मिल रही है सिक्सटी रुपीज़ में, तो ये आपको एक से दो महीने बल्कि ज़्यादा भी चल जाएगा अगर आप सिर्फ एक जना इसको यूज़ करता है। अगर इस इसका शैम्पू बनाएंगे आप, मैं इसको थोड़ा अमाउंट, थोड़ी क्वांटिटी में यूज़ करूँगी जितना मुझे रिक्वायर्ड है। ये है सोप नट्स यानी कि Reetha. इससे जो शैम्पू है उसमें झाग बनते हैं और आपकी स्कैल्प को क्लीन करता है। ये Amla, Reetha और Shikakai तीनों को मिलाकर हम होममेड शैम्पू बनाने वाले हैं। सबसे पहले आप चीज़ों को मेज़र करने के लिए कोई भी बर्तन ले सकते हैं। मैं ये प्लास्टिक का कंटेनर ले रही हूँ। इसके अंदर सबसे पहले मैं डाल रही हूँ आठ से दस सोप नट्स यानी कि Reetha. Reetha को आपको ऐसे डाल देना है। आप जितने क्वांटिटी में शैम्पू बनाना चाहते हैं, तो मैं इसको चार से पाँच यूज़ के लिए बनाना चाहती थी, that's why मैंने आठ से दस Reetha लिए और उतनी ही सेम एक मुट्ठी भर मैंने Amla लिया है। ये ड्राई Amla होता है जिसको सुखाया जाता है, उसको मैं ले रही हूँ एक मुट्ठी। और नेक्स्ट मैं ले रही हूँ Shikakai. ये भी मैंने एक मुट्ठी भर Shikakai लिया है। इसको आपको ब्रेक कर लेना है अच्छे से, जिससे इसकी जो गुडनेस है वो अच्छे से आपके वो शैम्पू में आ सके और ये आपके बालों को शाइनी और स्मूथ बना सके। Reetha आपके बालों को क्लीन करता है, आपकी स्कैल्प को क्लीन करता है। Shikakai आपके बालों को शाइनी बनाता है, ग्लॉसी बनाता है और उनको मजबूत बनाता है। Amla आपके बालों को नरिशमेंट प्रोवाइड करेगा एंड ऑल्सो आपकी रूट्स को स्ट्रेंथन करेगा, जिससे आपके बाल और भी ज़्यादा मजबूत होंगे। सबसे अब मैंने इस कंटेनर को ले लिया है और इसको अच्छे से वॉश कर लूँगी। ये स्टेप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है because ये धूल मिट्टी के कांटेक्ट में आते हैं, तो इनको वॉश करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है because may be इनमें कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शंस हो सकते हैं। That's why इनके बैक्टीरियाज़ को रिमूव करने के लिए इनको अच्छे से पहले वॉश कर लेना है आपको, उसके बाद ही इनको यूज़ करना है। मैंने इनको दो से तीन बार भिगोकर वॉश कर लिया था और उसके बाद मैं इनको यूज़ करूँगी। So here you can see इसमें थोड़े थोड़े झाग आने लगे हैं क्योंकि इसके अंदर Reetha है। Reetha की यही प्रॉपर्टी होती है। नेक्स्ट मैं यूज़ करने वाली हूँ, ये कुकर मैंने लिया है और इसको पानी जितना मुझे बनाना था शैम्पू उतना मैंने पानी ले लिया है। अब मैं इसको सारा कुकर के अंदर डाल दूंगी। अगर आप कुकर में सीटी नहीं लगाना चाहते then आप ओवरनाइट इसको भिगो कर भी रख सकते हैं। आप एक बर्तन में पानी भर दें और इसको ओवरनाइट सोक कर दें। उसके बाद मैं ले रही हूँ एक स्पेशल इंग्रेडिएंट जो है मेथी दाना, जो कि हमारे बालों की मजबूती के लिए बहुत अच्छा होता है। मैं एक से दो चम्मच मेथी दाना मैंने ले लिया है। उसके बाद मैं ले रही हूँ नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो है फ्लैक्स सीड्स। मेरे पास रखे हुए थे क्योंकि फ्लैक्स सीड्स हमारे बालों को बहुत शाइनी बनाता है और शाइन प्रोवाइड करता है। दैट्स वाई मैंने फ्लैक्स सीड्स भी इसके अंदर ऐड कर लिए। अब हमारा जो होममेड शैम्पू बनाने का प्रोसीजर है वो स्टार्ट होगा। तो मैं इस कुकर को बंद कर देती हूँ और इसमें दो से तीन मैंने विसल लगाई हैं। जब तक ये बॉईल होते हैं तब तक कि मैं बाकी काम कर लूँगी अपने। तो इसमें आपको दो से तीन विसल लगानी है, ये पूरी तरह से गल जाएगा एंड उसके बाद कुछ इस तरह का पेस्ट आपको मिलेगा, इस तरह की इसकी कंसिस्टेंसी हो जाएगी। जो Reetha, जो Amla, सारी चीज़ें बहुत सॉफ्ट हो जाएंगी। आपको इसको डायरेक्टली ऐसे क्या करना है, आपको सोप नट्स लेने हैं, Reetha को हाथ में लेना है और इस तरीके से मसल लेना है, जिससे इसका सारा जो है, जो ये बीज आपको दिखेगा, इस बीज को साइड आप कर देना। इसका जितना भी पोर्शन आपके काम का है वो आप इसके अंदर डाल लें, अदरवाइज़ ये बीज जो है इसको बाहर निकाल दें। आ, ये हमारे किसी यूज़ के नहीं है। अब आपको 10 से 15 मिनट लगेंगे इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मैश करने के लिए। उसके बाद आपको कुछ इस तरह के ये झाग आप देख रहे होंगे, ये सारे झाग Reetha की वजह से हैं। और इस तरह का कुछ आपको लिक्विड मिल जाएगा। इसमें फिर भी ये थोड़ा दरदरा रहेगा, जिसकी वजह से इसे आपको छानना पड़ेगा, जिससे आपके बालों में वो हार्ड पार्टिकल्स हैं वो स्टक ना हो। तो मैं इसको एक छन्नी की मदद से अच्छे से छान लेती हूँ। तो इसमें थोड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, आपको जब ये गर्म है, हल्का गर्म है, तभी आपको ये कर लेना है। और मैंने जो 10 से 15 मतलब एक एक मुट्ठी मैंने सारी चीज़ें ली थी और मेरा ये दो जार फिल हो चुके हैं। मैं इस शैम्पू को कम से कम पाँच से छः बार यूज़ कर सकती हूँ और जस्ट आपको इसे अपनी स्कैल्प पे अप्लाई कर लेना है। और हाँ, मेक श्योर कि आपके बालों में गंदगी नहीं होनी चाहिए, क्लीन बालों पर आपको इसे इस्तेमाल करना है। अगर आप इसे रोज़ भी या एक दिन छोड़कर इसे इस्तेमाल करते हैं तो भी ये आपकी स्कैल्प के लिए, आपके बालों के लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। जब मैं इसे अप्लाई कर रही थी मेरे बालों में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ था, मेरे बालों में डैंड्रफ झड़ रहा था, लेकिन जब आप, आपको मैं वॉश करके अपनी स्कैल्प दिखाऊंगी आपको खुद ही विजिबल डिफरेंस पता चल जाएगा अच्छे से। जस्ट आपको मुझे थोड़ा कैमरे में इसको लगाने में दिक्कत हो रही थी, बट आसानी से लग जाता है। और जब मैंने वॉश किया तो मेरा डैंड्रफ बिल्कुल गायब हो चुका था, बिल्कुल भी मेरी स्कैल्प में कहीं भी मुझे डैंड्रफ के फ्लेक्स नहीं दिख रहे थे। And I was very happy कि फाइनली चलो कोई रेमेडी तो काम करी। और गाइस इससे मेरे बाल काफ़ी ज़्यादा खिले खिले से लग रहे थे, you know that feeling, बहुत लाइट फील हो रहे थे। So you should definitely try this.